नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मैं हूँ आकाश आप देख रहे हैं क्यों रिन तो देश में करोना के मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं जिससे हर कोई चिंतिद है करोना से बचाव के लिए हर कोई अपनी इम्मिनिटी को बूस्ट करने का पूरा ध्यान दे रहा है फल सबजियों के साथ ऐसी चीजों का सेवन करना जरूरी है जिससे इम्मिनिटी बूस्ट हो इसी बीच मलाइका अरोडा ने इंस्टाग्राम पर आए दिन वर्क आट वीडियो या फिर फिट रहने के लिए योगासन बताती ही रहती है इसी बीच उन्होंने एक हेल्थ ड्रिंक की रेसिप भी भी शेयर की है जो आपकी इम्मिनिटी को बूस्ट करने में भी आपकी मदद कर सकती है मलाइका अरोडा ने इंस्टाग्राम स्टेटेस में एक तस्वीर शेयर की है जिसमें नोंने लिखा है तो आईए जानते हैं इस कॉक्टेल के बारे में जिसके बारे में मलाइका अरोडा जिकर कर रही है तो इस स्पेशल ड्रिंक को बनाने के लिए आपको क्या-क्या समान की ज़रुत है पहले वो जान लीजिए इसके लिए आपको एक चमच सेप का सिल्का, एक चमच निम्बू का रस, थोड़ी सी अदरक, एक चुथाई चमच हल्दी, कप गरम पानी, आधा चमच शहद और एक चुटकी दालचिनी ओडर चाहिए दोस्तों इससे पहले मैं आगे बढ़ू मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस जो ये इंग्रीडियंट्स हैं इन में क्या-क्या चीज़े पाई जाती हैं और किस तरह से आपकी सेहत के लिए लाबकारी हैं तो हल्दी में भरपूर मातरा में प्रोटीन, विटामिन A, कार्बोहडरेट्स, मिनरल्स के अलावा एंटी ऑक्सिडेंट्स, एंटी बेक्टीरियल, एंटी फंगल और एंटी सेप्टिक गुन पाये जाते हैं जो इम्यूनिटी मजबूत करने में काफी मददकार हैं वहीं अद्रक में भरपूर मातरा में विटामिन, मेगनीज और कॉपर पाया जाता है जो सर्दी खांसी के लिए छुटकारा दिलाने में आपकी मदद करेगा और आपकी उम्यूनिटी को भी बूस्ट करेगा इसके अलावा सेब के सिर्के में एंटी आक्सिडेंट्स और एंटी इंफलमेट्री गुन पाया जाते हैं जो आपकी उम्यूनिटी बूस्ट करते हैं इसके साथ ही ये स्केन और बालों को भी हेल्दी रखने में आपकी मदद करते हैं तो आपको बेसिकली इन सारी चीजों को मिलाना है अच्छे पानी में डालके मिलाना है इसे घुलाना है इसके बाद इसे धीमे धीमे पीना है जी हाँ दोस्तों जैसा ही सुनाई दे रहा है उतना ही ये आसान है अगर आप इसका सेबन रोस करते हैं तो आप कई तरह की बिम शुगर कंट्रोल रहेगा, कोलेस्ट्रोल कम हो जाएगा, हाट संबंदित बिमारियों से बचाब होगा, कैंसर संबंदित प्रॉब्लम से भी बचाब होगा, स्किन संबंदित समस्याओं से भी आपको निजाद मिलेगी और आपका वजन भी कम होगा.